हौसले के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीने की उम्मीद जिंदा रखो। जो नहीं है हमारे पास वो ख्वाब है, और जो है हमारे पास वो लाजवाब है। हेलो दोस्तों, welcome to exam help. आज की वीडियो में हम बात करेंगे मार्च मंथ 2019 करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन की पूरी जानकारी के साथ। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। हाल ही में शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया गया? हाल ही में शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च को मनाया गया। शून्य भेदभाव दिवस संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा मनाया जाने वाला वार्षिक दिवस है। इसका उद्देश्य कानून के समक्ष समानता और संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देशों में व्यवहार को बढ़ावा देना है। इस बार के शून्य भेदभाव दिवस की थीम है act to change law that discriminate. इसको आप याद रख लें, act to change law that discriminate. और शून्य भेदभाव दिवस सबसे पहले जो है 1 मार्च 2014 को मनाया गया था। हाल ही में विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया गया? हाल ही में विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च को मनाया गया। विश्व वन्यजीव दिवस विलुप्त वन्य जीवों और वनस्पति के संरक्षण की दिशा में जागरूकता लाने के लिए मनाया जाता है। और इस बार के विश्व वन्यजीव दिवस की थीम है life below water for people and planet. Jan Aushadhi Diwas किस दिन मनाया जाता है? जन औषधि दिवस 7 मार्च को मनाया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 1 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना की शुरुआत की गई थी। इस परियोजना के अंतर्गत देश के विभिन्न भागों में जन औषधि केंद्र खोले जाएंगे। इन जन औषधि केंद्र में हमें जेनरिक दवा मिलेगी। अगर हम जेनरिक दवा की बात करें तो जेनरिक दवा का प्राइस ब्रांडेड दवाओं से कम होगा और इसका प्रभाव ब्रांडेड दवाओं के बराबर होगा। इसलिए 7 मार्च को जन औषधि दिवस इन्हीं जेनरिक दवाओं के उपयोग के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस महिलाओं के आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक उपलब्धियों के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इस बार के अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की थीम है think equal, build smart, innovate for change.
विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व किडनी दिवस 14 मार्च को मनाया जाता है। विश्व किडनी दिवस लोगों को किडनी के महत्व और किडनी रोगों के खिलाफ जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया जाता है? ग्लोबल रिसाइकलिंग डे 18 मार्च को मनाया जाता है। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे जो है रिसाइकलिंग के महत्व को समझाने के लिए मनाया जाता है। रिसाइकलिंग प्रोसेस में हम किसी पुराने मटेरियल को नए मटेरियल में बदलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। और इस बार की अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की थीम है वन और ऊर्जा। शहीद दिवस कब मनाया गया? हाल ही में शहीद दिवस 23 मार्च को मनाया गया। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को सेंट्रल जेल लखनऊ में फांसी दी गई थी। तो इस उपलक्ष्य में तेईस मार्च को हर साल शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में विश्व टीबी दिवस कब मनाया गया? हाल ही में विश्व टीबी दिवस 24 मार्च को मनाया गया। इसको मनाने का लक्ष्य लोगों को जो है टीबी रोग के प्रति जागरूक करना है। भारत सरकार का उद्देश्य भारत को 2025 तक टीबी मुक्त करना है। विश्व जल दिवस कब मनाया गया? विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया गया। विश्व जल दिवस विश्व के सभी विकसित देशों में स्वच्छ एवं सुरक्षित जल की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए मनाया जाता है। इस बार के विश्व जल दिवस की थीम है living no one behind. Vietnam में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अगर हम वियतनाम की बात करें तो वियतनाम की राजधानी है हनोई। हाल ही में प्रणय कुमार वर्मा को वियतनाम में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। ये है प्रणय कुमार वर्मा, उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईएफएस अधिकारी रह चुके हैं। सऊदी अरब में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अगर हम सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब की राजधानी है रियाद। हाल ही में औसाफ सैयद को सऊदी अरब में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। ये पहले राजदूत अहमद जावेद की जगह लेंगे।
ये हैं औसाफ सैयद, उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईएफएस अधिकारी रह चुके हैं। उज्बेकिस्तान में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? अगर हम उज्बेकिस्तान की बात करें तो उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद। उज्बेकिस्तान में जो है संतोष झा भारत के अगले राजदूत होंगे। संतोष झा उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईएफएस अधिकारी रह चुके हैं। मोरक्को में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? अगर हम मोरक्को की बात करें तो मोरक्को की राजधानी है रबात। मोरक्को में शंभू एस कुमारन को भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया जाएगा। ये है शंभू एस कुमारन। आईसीसी की क्रिकेट समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में अनिल कुंबले को आईसीसी समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अगर हम आईसीसी की बात करें तो आईसीसी की स्थापना 1909 को हुई थी। इसका मुख्यालय दुबई में है। इस समय इसके चेयरमैन शशांक मनोहर हैं और आईसीसी के सीईओ डेव रिचर्डसन हैं। ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आईसीसी के बारे में। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में डॉक्टर भगवान लाल साहनी को राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। डॉक्टर भगवान लाल साहनी बीजेपी नेता हैं। बार्क का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में बार्क का प्रमुख अजीत कुमार को नियुक्त किया गया है। अगर हम बार्क की बात करें तो बार्क की फुल फॉर्म है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। इसकी स्थापना होमी जहांगीर भाभा द्वारा उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। बार्क का मुख्यालय मुंबई में है। फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में आमिर खान को फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। फोन पे एक मनी ट्रांसफर ऐप है। हाल ही में भारत के पहले लोकपाल कौन बने? हाल ही में भारत के पहले लोकपाल पीसी घोष बने हैं। ये हैं जस्टिस पीसी घोष। अगर हम लोकपाल की बात करें तो लोकपाल का कार्य उच्च पद पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायत सुनना और उस पर कार्यवाही करना है। ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया समिति में हाल ही में किसे शामिल किया गया? हाल ही में सरदार सिंह को ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया समिति में शामिल किया गया है।
सरदार सिंह पूर्व में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रह चुके हैं। कनाडा की संसद में भारतीय मूल के पहले सांसद कौन बने हैं? हाल ही में जगमीत सिंह कनाडा की संसद में भारतीय मूल के पहले सांसद बने हैं। गोवा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? गोवा के नए मुख्यमंत्री के रूप में प्रमोद रावत को नियुक्त किया गया है। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पार्रिकर की मृत्यु के बाद प्रमोद रावत गोवा के तेरहवें मुख्यमंत्री बने हैं। हाल ही में किस राज्य द्वारा जल अमृत योजना की शुरुआत की गई है? हाल ही में कर्नाटक द्वारा जल अमृत योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना का उद्देश्य लोगों को जल संरक्षण के प्रति जागरूक करना है। कर्नाटक सरकार ने वर्ष 2019 को जल वर्ष घोषित किया है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत किस राज्य से की गई है? प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत गुजरात से की गई है। इस योजना से 10 करोड़ असंगठित क्षेत्र के कर्मचारियों को फायदा मिलेगा। इस योजना के तहत असंगठित क्षेत्र के कर्मचारियों को हर महीने सौ रुपये जमा कराने होंगे और 60 वर्ष की आयु के बाद इन्हें तीन हजार रुपये की पेंशन मिलेगी। आंचल अमृत योजना की शुरुआत किस राज्य के द्वारा की गई है? आंचल अमृत योजना की शुरुआत उत्तराखंड के द्वारा की गई है। आंचल अमृत योजना के तहत उत्तराखंड के दस हजार आंगनवाड़ी केंद्रों में तीन से पाँच वर्ष की आयु के बच्चों को सप्ताह में दो दिन सौ सौ एम एल दूध दिया जाएगा। अटल आहार योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? अटल आहार योजना की शुरुआत महाराष्ट्र ने की है। अटल आहार योजना के तहत कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने वाले मजदूरों को कम दामों पर जो है भोजन प्रदान किया जाएगा। मैनमती मैत्री अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित कराया गया? देखिए, हाल ही में मैनमती मैत्री अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच में आयोजित कराया गया। ये तीन दिवसीय सैनिक अभ्यास त्रिपुरा के अगरतला में भारत के बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और बीजीबी बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश के बीच में आयोजित कराया गया। हाल ही में अल नगाह थ्री सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित कराया गया? हाल ही में अल नगाह थ्री सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच में आयोजित कराया गया। अल नगाह थ्री सैन्य अभ्यास ओमान के जब्बल अल अखजर ट्रेनिंग कैंप में कराया गया। कहाँ कराया गया? ओमान के जब्बल अल अखजर ट्रेनिंग कैंप में। संप्रति सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया गया?
हाल ही में संप्रीति सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच में आयोजित कराया गया। संप्रीति सैन्य अभ्यास बांग्लादेश के तंगेल में आयोजित किया गया। क्रोएशिया के सर्वोच्च पुरस्कार ग्रांड ऑर्डर से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया? अगर हम क्रोएशिया की बात करें तो क्रोएशिया की राजधानी है जागरेब। कुछ समय पहले भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है क्रोएशिया के दौरे पर थे, तो भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को क्रोएशिया के सर्वोच्च पुरस्कार ग्रांड ऑर्डर से सम्मानित किया गया है। हाल ही में नोबेल शांति पुरस्कार के लिए किसे नामांकित किया गया है? हाल ही में नोबेल शांति पुरस्कार के लिए ग्रेटा थुनबर्ग को नामांकित किया गया है। ग्रेटा थुनबर्ग के जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए अंतर्राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने के लिए उन्हें जो है नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है। ग्रेटा थुनबर्ग जो है स्वीडन की रहने वाली 16 वर्षीय छात्रा हैं। अगर ग्रेटा थुनबर्ग इस बार का नोबेल शांति पुरस्कार जीत लेती हैं तो वे सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली दूसरी सबसे कम आयु की व्यक्ति बन जाएंगी मलाला यूसुफजई के बाद। मलाला यूसुफजई जो है पाकिस्तान मूल की हैं। इन्होंने जो है सतारह वर्ष की आयु में नोबेल शांति पुरस्कार 2015 में जीता था। ये है Greta Thunberg. Business change maker award of the year हाल ही में किसे दिया गया है? हाल ही में business change maker award of the year Arun Jaitley को दिया गया है। ये अवार्ड अरुण जेटली को पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन द्वारा दिया गया है। ये अवार्ड अरुण जेटली को जीएसटी के लिए दिया गया है। अगर हम जीएसटी की बात करें तो जीएसटी 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया था। दुबई ओपन टेनिस खिताब 2019 हाल ही में किसने जीता है? हाल ही में दुबई ओपन टेनिस खिताब 2019 रॉजर फेडरर ने जीता है। रॉजर फेडरर ने दुबई ओपन टेनिस खिताब आठवीं बार जीता है। रॉजर फेडरर स्विट्जरलैंड के खिलाड़ी हैं। अगर हम महिला दुबई ओपन टेनिस खिताब की बात करें तो इस बार की विजेता हैं बेलिंडा बेनसिक। कौन है? बेलिंडा बेनसिक। ये भी स्विट्जरलैंड की टेनिस खिलाड़ी हैं। आईसीसी की ताज़ा ओडीआई महिला बॉलर रैंकिंग में हाल ही में पहले नंबर पर कौन है? देखिए, आईसीसी की ताज़ा ओडीआई महिला बॉलर रैंकिंग में हाल ही में झूलन गोस्वामी पहले नंबर पर हैं।
फोर्ब्स की सूची के अनुसार विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? अगर हम फोर्ब्स की बात करें तो फोर्ब्स जो है एक अमेरिकन बिजनेस मैगजीन है। फोर्ब्स की सूची के अनुसार जेफ बेजोस विश्व का सबसे अमीर व्यक्ति हैं। जेफ बेजोस जो है अमेज़न के फाउंडर हैं। अगर हम दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति की बात करें तो दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं बिल गेट्स, तीसरे हैं वारेन बुफेट। अगर हम भारत के मुकेश अंबानी की बात करें तो मुकेश अंबानी सबसे अमीर व्यक्तियों की लिस्ट में पूरे विश्व में तेरहवें स्थान पर हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिमिनल कोर्ट का सदस्य कौन बना है? हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिमिनल कोर्ट का सदस्य मलेशिया बना है। मलेशिया अंतर्राष्ट्रीय क्रिमिनल कोर्ट का 124वां सदस्य बना है। सुल्तान अजलन शाह कप 2019 का आयोजन किस देश में कराया गया है? देखिए, हाल ही में सुल्तान अजलन शाह कप 2019 का आयोजन मलेशिया में कराया गया है। इसमें छह देश भाग लेंगे। अगर हम सुल्तान अजलन शाह कप 2018 के विजेता की बात करें तो 2018 में सुल्तान अजलन शाह कप का विजेता ऑस्ट्रेलिया है। सबसे प्रदूषित शहर किसे घोषित किया गया है? सबसे प्रदूषित शहर गुरुग्राम को घोषित किया गया है। गुरुग्राम हरियाणा स्टेट में पड़ता है। किस राज्य सरकार ने ओबीसी के लिए आरक्षण कोटा बढ़ाने की घोषणा और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण कोटा लागू करने की घोषणा की है? देखिए, हाल ही में मध्य प्रदेश ने ओबीसी के लिए आरक्षण कोटा बढ़ाने की घोषणा और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण कोटा लागू करने की घोषणा की है। वार्षिक सबरीमाला उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? वार्षिक सबरीमाला उत्सव का आयोजन केरल में किया गया है। एशियाई यूथ चैंपियनशिप 2019 का आयोजन किस देश में कराया गया है? एशियाई यूथ चैंपियनशिप 2019 का आयोजन हांगकांग में कराया गया है। एशियाई यूथ चैंपियनशिप में जो है 15 से 17 वर्ष की उम्र के खिलाड़ियों ने भाग लिया। इस बार के एशियाई यूथ चैंपियनशिप में चाइना 31 मेडल के साथ पहले स्थान पर और भारत 26 मेडल के साथ दूसरे स्थान पर रहा है। फिच रेटिंग ने 2020 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर कितनी रहने का अनुमान लगाया है? देखिए, फिच रेटिंग के अनुसार 2020 के लिए भारत की आर्थिक विकास 6.8% रहेगी। हाल ही में एंटी सैटेलाइट वेपन किस देश ने लॉन्च किया है? तो देखिए, हाल ही में भारत ने एंटी सैटेलाइट वेपन लॉन्च किया है। भारत रूस, चाइना और अमेरिका के बाद एंटी सैटेलाइट वेपन लॉन्च करने वाला चौथा देश बना है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन का आयोजन किस देश में कराया गया है? देखिए, हाल ही में नेपाल में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन का आयोजन कराया गया है।
किस देश की राजधानी का नाम बदला जाएगा? देखिए, कजाकिस्तान की राजधानी का नाम बदला जाएगा। इस समय कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना है। अब जो है कजाकिस्तान की राजधानी का नाम वहाँ के पूर्व प्रेसिडेंट नूर सुल्तान नजरवे के नाम पर रखा जाएगा। दुनिया के सबसे बड़ा ई वेस्ट रिसाइकलिंग हब कहाँ है? दुनिया का सबसे बड़ा ई वेस्ट रिसाइकलिंग हब दुबई में है। भारत के नए नौसेना प्रमुख कौन होंगे? भारत के नए नौसेना प्रमुख करमवीर सिंह होंगे। ये है करमवीर सिंह। करमवीर सिंह एडमिरल सुनील लांबा की जगह लेंगे। अगर हम थल सेना प्रमुख की बात करें तो इस समय भारतीय थल सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत हैं और वायु सेना प्रमुख बी एस धनोवा हैं। संगम परियोजना की शुरुआत किसने की है? संगम परियोजना की शुरुआत माइक्रोसॉफ्ट ने की है। संगम परियोजना की शुरुआत माइक्रोसॉफ्ट द्वारा भारत के स्वच्छता अभियान को बढ़ावा देने के लिए की गई है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लोकसभा टिकटों में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? देखिए, हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने लोकसभा टिकटों में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है। किस राज्य की अपर्दित हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? देखिए, हाल ही में तमिलनाडु की अपर्दित हल्दी को जीआई टैग दिया गया है। इसके अलावा कर्नाटक की सिरसी सुपारी को भी जीआई टैग दिया गया है। अगर हम जीआई टैग की बात करें तो जीआई टैग की फुल जीआई टैग की फुल फॉर्म है geographical indication. Geographical indication tag मुख्य रूप से कुछ विशिष्ट उत्पादों, कृषि, प्रकृति, हस्तशिल्प और औद्योगिक सामान को दिया जाता है, जो कि एक निश्चित क्षेत्र में 10 वर्ष या उससे अधिक समय से उत्पन्न हो रहा है। हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो में हमने बात की है March month 2019 current affair के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन की। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।